पंजाब में कैप्टन अमरिंदर सिंग और नवजोज सिंग सिद्धू के बीच की कलहे थमती नहीं दिख रही है कॉंग्रेस आला कमाल लगातार दोनों नेताओं से बात चीत कर इस कलहे को सुलजानी की कोशिच कर रहा है लेकिन मामला अब हाथ से निकलता दिखाई दे रहा है सिद्धू साफ कर चुके हैं कि वो कैप्टन की नेतरत में चुनाव नहीं लड़ेंगे जबकि कॉंग्रेस 2022 का पंजाव विधान सभाचुनाव कैप्टन अमरिंदर सिंग के नेतरत में ही लड़ने का संकेत दे रही है ऐसे में आप सिद्धू के ट्वीट कॉंग्रेस की परिशानी बढ़ाते दिख रहे हैं जिसमें वो विपक्ष की तारीव के पुल बांध रहे हैं तो क्या कॉंग्रेस से सिद्धू का हो चुका है मुहो भंग देखिए ये रिपोर्ट 2017 में विधान सभाचुनाव से ठीक पहले सिद्धू कॉंग्रेस में शामिल हुए थे और अब 2022 के विधान सभाचुनावों से पहले वो नए राजनेतिक ठिकाने की तलाश में हैं आज सुभा से ही सिद्धू के तेवर बदले-बदले दिखाई दे रहे हैं सबसे पहले उन्होंने भगवंत मान का एक वीडियो ट्वीटर पर अप्लोड किया है जिसमें मान सिद्धू की तारीफ करते हुए नज़र आ रही है इस वीडियो ने पंजाब में कॉंग्रिस नेताओं को तो असमंजस में डाल दिया है इसके बाद सिद्धू ने ट्वीट में साफ साफ इशारा दे दिया कि उनके मन में क्या है सिद्दू ने ट्वीट किया समय पहले उन्होंने बिजली समस्या को लेकर दिली सरकार पर निशान असाधते हुए कहा था कि पंचाब को दिली का बिजली मॉडल नहीं चाहिए दिली खुद के लिए बिजली पैदा नहीं कर पाती और वहां टाटा और अंबानी जैसे उद्योग पती बिजली की सप्लाई कर रहे हैं जबकि पंचाब का सिस्टम दिली से बहुत अच्छा है लेकिन आज सिद्धू को दिली का सिस्टम ज्यादा अच्छा लग रहा है सिद्धू के ट्वीट इशारा दे रहे हैं कि उनकी आप से डील लगबग फाइनल हो चुकी है और वो पतियाला विधान सभा सी सीट में कैप्टन अमरिंदर के खिलाफ चुनाव लड़ने की तैयारी भी करने लगी हैं इसके संकेत पिछले कुछ समय से मिल रहे थे जब सिद्धू अम्रित्सर में अपने विधान सभाशेत्र की जगे पट्याला में डेरा डाले हुए हैं डीवी लाइव की रिपोर्ट कर दो